कारगम्य उपस्तित मेरे सहीयोगी स्रीजी के संडेडी जी अर्धुन्राम मेगवाल जी मिनाक्षी लेखी जी दायना क्यालोग जी दुनिया के विविन्द देशों से आये अतिति गण कला जगत के सभी गणमान्य साथियों देवी और सज्जनों लाल कीले का ये प्रांगर अपने आप में बहुत अइतिहासिक है ये कीला केवल इमारत नहीं ये एक इतिहास है आजादी के पहले और आजादी के बाद कितनी ही पीडियां गुजर गई लेकिन लाल के लाडी है अमीट है इस वर्ल हेरिटेज साइट लाल के लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन है साथियों हर रास के पास उसके अपने प्रतीक होते हैं जो विश्व को उसके अतीत से और उसके मुल्यों से परिचीत करवाते हैं और इन प्रतीकों को घड़ने का काम राश की कला संस्कृती और वास्तु का होता है राजदानी दिल्ली तो ऐसे ही कितने प्रतीकों का केंद्र है जिन में हमें भारतिय वास्तु की भव्यता के दर्शन होते हैं इसलिए दिल्ली में आयोजद हो रहें इंडिया आर्ट आर्किटेक्ट्टर एंड डिजाइन भी नाले कई आयोजन कई माइनों में खास हैं मैं अभी यहां बनाएगे प्रेवेलेंस देख रहा था और मैं आपकी शमा भी मांगता हूं कि मैं लेट भी इसी के कारण आया कि वहां एक से बढ़कर ऐसे देखने योग्ये समझने योगे चीजें हैं कि मुझे आने में विलंभ हो गया और फिर भी मैं दो तीन स्थान तो छोड़ने पड़े मुझे इन पैविलियंस में कालर्स भी है क्रियेटिविटी भी है इसमें कल्चर भी है और कॉम्मिनिटी कनेक्ट भी है मैं इस सफल सुरुवात के लिए संस्कृति मंत्रा लाएं उसके सभी अधिकारी इसमें प्रतिभाग कर रहे हैं सभी देशों को और आप सभी को बढ़ाई देता हूँ हमारे यहां कहा जाता है कि किताब जो है वो दुनिया देखने की एक छोटी सी विंडो के रूप में उस्षुरुवात करता है मुझे लगता है कला मानों मन के भीतर की आत्रा का महा मार गया है साथियों बारत हजारों वर्ष पुराना राष्ट है एक समय था जब दुनिया में भारत की आर्थिक सम्रुदी के किस्से कही जाते थे आज भी भारत की संस्कृती हमारी प्राचीन धरोहरे पूरे दुनिया के परियत्रकों को आकर्शित करती है आज देश विरासत पर गर्व इस भावना लेकर अपने उस गवरों को फिर से आगे भढा रहा है आज आर्ट और आर्किटेक्ट्चर से जुड़े हर छेत्र में आत्म गवरों की भावना से काम हो रहा है चाहे केदारनात और कासी जैसे हमारे सांस्कृतिक केंद्रों का विकास हो महाकाल महालोग जैसे पुननिर्मान हो यह आजाती के अमरितकाल में भारत सांस्कृतिक समृतिक के नए आयाम गट रहा है इसके लिए ठोस प्रयास कर रहा है भारत में हो रहा यह बियनाले इस दिशा में एक और शांदार कदम है इसके पहले हमने देखा है यहां दिल्ली में ही इंटरनेशनल म्यूजियम एक्सपर हुआ था अगस में फेस्टिवल आफ लाइबरीज का आयोजन भी किया गया था इन कारकमों के जरिये हमारा प्रयास है कि भारत में ग्लोबल कल्ट्रल इनिशिटिव को सौंस्थागत बनाया जाए उसको इंस्टिटिव स्लाइट किया जाए एक आधूनी की व्यवस्था बनाया है हम चाहते हैं कि वेनिश साव पाइलो चंगापूर सिड्डी शारजा जैसे बियनाले और दुबई लंदन जैसे आठ फैस की तरह दुनिया में भारत के आयोजनों की भी बड़ी पहचान बने और इसकी ज़रूरत इसलिए भी होती है कि आज मानव जीवन पर टक्नोलोजी का प्रभाव इतना बढ़ता गया है और कोई भी दूर का जो देखता है वो नहीं चाहेगा को उसका समाज रोबोट हो जाए हमें रोबोट त्यार नहीं करने हमने इंसान बनाने और उसके लिए संवेधना चाहिए और में चाहिए सद्भावना चाहिए उमझ जाहिए उत्सा चाहिए आशाए निराशा के बीच जीने के तरीके चाहिए यह सारी क्वाइब की दूख फाने धिए प्रकार की चीजें मानव की भीतर के सामर्त को जानना पैचानना उसे जोड़ना इसके लिए बहुत बड़ा सहारा देती है और साथियों अपने इन लक्षों की प्राप्ति के लिए ही आज आत्म निर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन का लोकारपन भी हुआ है यह सेंटर भारत की यूनीक और रेर क्राप्स को दुरलब कलाओं को आगे बढ़ाने के लिए मंच देगा यह कारीगरों और डिजाइनर्स को साथ लाने मार्केट से इसे उन्हें इनोविशन करने में मदद करेगा इसे कारीगरों को डिजाइन डवलप्मेंट की भी जानकारी मिलेगी और वो डिजिटल मार्केटिंग में भी परंगत होंगे और हम जानते हैं भारतिये शिल्पियों में इतनी पतिवा है कि आधुनिक जानकारी और समसादनों के साथ वो पूरी दुनिया में अपनी चाप छोड़ सकते हैं फ्रेंक्स भारत में पाँच शहरों में कल्चरल स्पेस बनानी की शुरुवात होना भी एक एतिहासिक कदम है दिल्ली के साथ साथ कोलकता, मुंबई, अमदाबाद और वाराणाचि में बनने वाले एक कल्चरल स्पेस इन शहरों को सांस्कृति ग्रुप से और सम्रिद्द करेंगे ये सेंटर लोकल आर्ट को एंड्रीज करने के लिए इनोवेटिव आइडियाज को भी आगे बढ़ाएंगे आप सभी ने अगले साथ दिनों के लिए साथ महतोपूर थीम्स भी ताइक किये इसमें देशज भारत डिजाइन और समत्व इन थिम्स को हमें एक मिशन के रुप में आगे लेकर चलना होगा देश जानी इंडिजीनियस इंडिजीनियस डिजाइन को एंडिज करने के लिए ये जरूरी है कि हमारे युवाओं के लिए अध्यान और रिसर्च का हिस्सा बढ़े समत्व थिम वास्तू के खेत्र में महिलाओं की भागीदारी को सेलिब्रेट करती है मुझे विश्वास है नारी शक्ती की कलपना शक्ती उनकी रचनात्वक्ता इस खेत्र को नई उचाई पर लेकर जाएगी साथियों भारत में कला को रस और रंगों को जीवन का परियाय सिनोनिम अफ लाइफ माना गया है हमारे पुर्वजोनत यहां तक कहा है कि साहित्य संगीत कला भी हिन साहित्य संगीत कला भी हिन शाक्षात पशू पुरुच्छ विशान हिन अर्थात मनुष्य और दूसरे जीव जिद्तों में साहित्य संगीत और कला का ही मुख्यंतर है यानि सोने जागने और पेट भरने की आदते अपनी स्वाभा भी खोती है लेकिन ये कला साहित्य और संगीत ही है जो मनुष्य के जीवन में रस गोलते हैं उसे खास बनाते हैं इसलिए हमारे हां जीवन की अलग-अलग जरुतों को अलग-अलग दाइतों को चतु सास्थ कला शिक्स्टी फोर आर्ट्स के उसे जोड़ा गया है जैसे कि गीत संगीत के लिए बाद्य नुर्त्य और गायन कलाए हैं इनमें भी बॉटर वेव्ज आदिपर आधारित उदक बाद्यम यानि जलवाद्य जैसी स्पेसिफिक आर्ट्स भी हैं हमारे यहां कितनी तरह के सैंड्स या पर्फ्यूम बनाने के लिए गंद्ध युक्ती ही कला है मिनाकारी और नकाशी के लिए तक्ष कर्म कला सिखाई जाती है सुचिवान कर्मानी कला है हमारे हैं यह सब काम कितने परफरिक्शन के साथ किये जाते थे इसका अंदाजा आप भारत में बनने वाले प्राचीन वस्त्रों से लगा सकते हैं कहां जाता था कि कपड़े का पुरा थान मलमल ऐसा बनता था कि एक अंगुट्री मेंसे उसको पार किया जा सकता था यानि ये ये सामर्थ था भारत में नकाशी मिनाकारी जैसे काम भी केवल सजावड की चीजों तक सिमित नहीं थे बलकि तलवारों ढालों भालों जैसी युद्ध की चीजों पर भी अदभूत कलाकारी देखने को मिलते थी इतना ही नहीं अगर कोई मैं तो चाहूंगा कभी इस थीम पर कोई सोचे हमारे यहां पशूओं के आभूशन घोडे पर अपना डॉग रखते हैं तो उस पर बेल होते थे गाय होते उस पर जो आभूशन में जो विभी दिताए थी कला थी यहने अपने आप अजूबाय है और कितना परफेक्शन था कि उस पशूओं को फिजीकली तकलीफ नहीं इसकी पूरी कैर करके बनाय जाता यह अने अगर इन चीजों को समाहित करके देखें तब पता चलता है कि कितना सामर्त इसमें भरा हुआ है सात्यों से कितनी आर्ट हमारे देश में रही है और यही भारत का प्राचे नितिहास रहा है और आज भी भारत के कौने-कौने में इसके निशान हमें मिलते हैं मैं तो जिस सहर का सांसद हूँ वो काशी इसका सर्वस्रेश्ट उदान है काशी को अमिनाशी कहते हैं क्योंकि काशी गंगा के साथ साथ साहीतिय संगीत और कलाओं के अमर प्रभा की धर्ति है आध्यात्मिक तौर पर कलाओं के जन्मदाता माने जाने वाले भगवान शीव को काशी ने अपने रुदे में स्थापित किया ये कलाओं ये शिल्प और संस्कृति मानविय सब्वता के लिए उर्जा प्रभा की तरह हैं और उर्जा अमर होती हैं चेतना अविनाशी होती हैं इसलिए काशी भी अविनाशी है फ्रेंट्स बारत के इस कल्चर को देखने के लिए दुनिया भर से जो लोग आते हैं उनके लिए कुछ मेहने पहले हमने एक नई शुरुवात की थी हमने गंगा विलास कृच चलाया था जो काशी से असम तक गंगा के अंदर प्रवाश करते हुए यात्रियों को लेकर गया था इस पर दुनिया के अने टुरिस्ट आयते करीब 45-50 दिन का वो कारकम था एक ही यात्रा में उन्हें गंगा के किनारे बसे कितने ही शेहरों और गाओं और इलाकों का अनुभव प्राप्त हुआ और हमारा मानत संस्कृति का विकास भी नदी के तटों पे हुआ है अगर एक कि गहराई को जानने के लिए बहुत बड़ा अवसर होता है और इसी एक विचार में से ये गंगा कुरुज को हमने शुरू किया था फ्रेंट कला का कोई भी स्वरूप क्यों नहों हो उसका जन्म प्रकृति के नेचर के निकठी होता है यहां भी मैंने जितना देखा कि ही इसने कहीं नेचर का एलिमेंट उस आर्ट के साथ जुड़ा हुआ है उससे बाहर एक भी चीज नहीं है इसलिए आर्ट बाइन नेचर प्रो नेचर और प्रो एंवार्मेंट और प्रो क्लाइमेट है जैसे दुनिया के देशों में रिवर फ्रेंट की बहुत बड़ी परमपरा है हमारे कितने ही परवा और उस्व इनी घाटों से जुड़े होते हैं इसी तरह कूप सरोवर बावडी स्टेपवल्स की एक सम्रुत्य परमपरा हमारे देश में गुजरात में रानी की वाव हो राजतान में अनेक जगों पर दिल्ली में भी आज भी कई स्टेप आपको देखने को मिल जाएंगे और जो रानी की वाव है उसकी विश्यस्ता यह है कि पूरा उल्टा टेंपल है यहने कैसे उस हमें की कला स्रुष्ट्री को सोचने वालों लोगों ने इसका निर्मान किया होगा तो कहने का मताद पर है कि इन सारे हमारे पानी से जुड़े जितने संग्र के स्थान है इनका आर्किटेक्ट्टर आप देखिए इनका डिजाइन देखिए देखने में किसी मेगा मार्वेल से कम नहीं लगते इसी तरह भारत के पुराने किलों और दुरू दुर्गों का वास्तु भी दुनिया भर के लोगों को हैरान करता है हर किले का अपना आर्किटेक्ट्टर है अपना साइंस भी है मैं कुछ दिन पहले ही सिंदु दुर्ग में था जहां समुंदर के भीतर बहुत ही विशाल किला निर्मित है हो सकता है आपने से कुछ लोग जेसल मेरे भी पट्वों की हवेली भी गए होंगे पांच हवेलियों के इस समू को इस तरह बनाया गया था कि वो नेच्रल एर कर्णिशनिंग की तरह काम करता है यह सारा अर्किटेक्ट्चर न केवल लॉंग संस्टेनिंग होता था बल्कि एन्वार्मेंटरली संस्टेनेबल भी होता था यानि पूरी दुनिया के पास भारत के आर्ट एंड कल्चर से बहुत कुछ ज्यानने सिखने के लिए अवसर है फ्रेंट्स आर्ट आर्किटेक्ट्चर और कल्चर एमानविय सभ्यता के लिए डाइवर्सिटी और यूनिटी दोनों के स्त्रोत रहे हैं हम दुनिया के सबसे विवीदिता पूर्ण राष्ट हैं लेकिन साथ ही वहीं विवीदिता में हमें आपस पे जोड़ती है जब मैं मैं अभी किलों की बात कर रहा था मैं एक दो साल पहले कारकम के लिए मुंदेल खंड गया तो जांसु के किले पर एक कारकम था फिर मैंने वहां सरकार से बातिक दी कि हमने मुंदेल खंड को फोर्ट टूरिजम के लिए डवलक परना चुए और बाद में उन्होंने सारा र आप हरान हो जाएंगे अकेले बुंदेल खंड में इतना रीच हेरिटेज सिर्फ फोर्ट का सिर्फ जांसी का नहीं अनेक जगा और पास-पास में ही सारे यानि इतना सामर्थमान है मैं तो चाहूंगा कभी हमारे जो फाइन आर्स के स्टूडेंट है वह वहां जाकर के उसको आर्ट वर करने का बड़ बड़ा कंपूटिशन रखा जा सकता है तब ही जाकर के दुनिया को पता चलेगा हमारे पूर्वजों ने क्या कुछ निर्मान किया है कि आपने सोचा है कि भारत की इस डाइवर्सिटी का स्रोथ क्या है इसका स्रोथ है मदर डेमोक्रिसी की रूप में भारत का डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन आर्ट आर्खिटेक्चर और कल्चर तभी फलते भुलते हैं जब समाज में विचारों की स्वतंत्रता होती हैं अपने धंच से काम करने की आजहादी मिलती है कि डिबेट और डायलोग की इस परंप्रा से डायवर्सिटी अपने आप पनप्ति है इसलिए आज भी हमारी सरकार जब कल्चर की बात करती हैं तो हम हर तरह की विवितता का स्वागत भी करते हैं उसे सपोर्ट भी करते हैं देश के अलग-अलग राज्यों और शहरों में जी अधिके आयोजन के जरिये हमने अपनी इस विवितता को दुनिया के सामने सोकेस किया है साथियों भारत अयम निजह परोवेति गणना लगू चे इतसाब इस विचार को जीने वाला देश है अर्थात हम अपना प्राया की सोचे जीने वाले लोग नहीं हैं हम स्वयम की हम सेल्प की जगर उनिवर्स की बात करने वाले लोग आज जब भारत दुनिया की बड़ी अर्थववस्ता मनकर उभर रहा है तो पूरा विश्व इसमें अपने लिए बहतर बविश्य देख रहा है जैसे भारत के एकनामिक ग्रोथ से पूरे विश्व की प्रगति जुड है वैसे ही आर्ट और आर्किटेक्टर जैसे ख्षेत्रों में भी भारत के पुनोदैस से भारत के सांस्क्रतिक उत्थान से पूरे विश्व के हित जुड़े हैं हमने योग जैसी अपनी विरासत को आगे बढ़ाया तो जिसका लाप पूरी दुनिया को हो रहा है हमने प्याद सुरू किये तो इसके एहमियत पुरी दुनिया सबज रही है हमने अपने सांस्कृतिक मुल्यों को सामने रखकर सस्टेनेबल लाइफस्टाइल के लिए एक नए वकल्प संकल्प की आज मिशन लाइफ जैसे अभ्यानों के जरिये पूरे विश्व को बहतर इसके उमीद मिल रही है आर्ट आर्खिटेक्टर और डिजाइन के खेतर में भी बारत जितनी मजबूती से उबरेगा उसका उतना ही लाब पूरी मानोता को होने वाला है साथ्यों सभ्यताएं समागम और सहयोग से ही समर्द होती है इसलिए इस दिशा में दुनिया के दूसरे सभी देशों की भागी दाली उनके साथ हमारी पांटर्शिव बेहत महत्वपून है मैं चाहूंगा कि आयोजन का आगे और भी विस्तार हो इसमें जादा से जादा संख्या में देश साथ आए मुझे भी स्वात है कि आयोजन इस दिशा में एक एहम शुरुवात साबित होगा इसी भावना के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवात और देश वास्यों से मेरा आग्रह है कि मार्च महिने तक यह आपके लिए उपलब्द है पूरा दिन निकालिए एक एक चीज को देखिए हमारे यहां कैसी प्रतिवाएं हैं कैसी परंपरा हैं प्रक्रुति के प्रति हमारा कितना लगाव है इन सारी बातों को एक जगा पर मैसूस कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवात